मंत्री और एक बेहद अहम भूमिका सरकार में निभाने वाले इस समय तो वो नंबर टू हैं सरकार में, डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा वहाँ से आते हैं, अरविंद भदौरिया जी वहाँ से आते हैं, प्रभात झा जी हैं वहाँ से, और ये जो हैं चुनाव प्रबंधन के माहिर राजनेता हैं और ऐसे ही एक राजनेता मैंने नाम लिया और वो हमारे साथ हैं, अरविंद भदौरिया जी हमारे साथ जुड़ गए हैं, जिन्होंने बड़ी गुगली, बड़ी स्पिन इस चुनाव में फेंकी है और बड़ी अहम भूमिका अदा की है। बहुत स्वागत करता हूं अरविंद जी आपका बंसल न्यूज़ पर। जिस तरह की एक ठहरी हुई बॉडी लैंग्वेज, मुस्कुराहट, आत्मविश्वास से भरी हुई, तो सब कुछ अनुकूल देख रहे हैं, क्या क्या प्रतिक्रिया है? सब कुछ अनुकूलता से भरा है अरविंद जी? हम्म जी।
मुझे लगता है कि जो हमारी अपेक्षाएं थी, जो हमारे कार्यकर्ता जिसको कहते हैं, ये पूरी जीत का श्रेय हम दो लोगों को देंगे।
हम्म। जी।
मेरे कार्यकर्ता जो पूरी जी जान लगा के नीचे लगे रहे और हमारे नेता shivrajsinghchouhan साहब, JyotiradityaScindia जी, इन सब के प्रयास से जो हमारी अपेक्षाएं थी, उन अपेक्षाओं को जनता की कृपा से, जनता जनार्दन के अगाध आशीर्वाद से जो हम सोच रहे थे वैसे ही रुझान प्रथम दृष्टया हमको लग रहे हैं।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
तो इसलिए मुझे लगता है ग्वालियर चंबल संभाग में भी अधिकतम सीटें भारतीय जनता पार्टी जीत के आई और मध्य प्रदेश में भी स्पष्ट बहुमत से मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री shivrajsinghchouhan अपना तीन साल पूरा कार्यकाल करते हुए सेवा के लिए दृढ़ संकल्पित खड़े हुए।
हम्म। जी। अरविंद जी, आपके बैकअप प्लान की बड़ी चर्चा रही है, अब शायद जरूरत नहीं पड़ेगी उसकी। जी।
मेरा कहना है कि वोट कभी कम नहीं होता है,
जी।
तो इसलिए किसी को अगर वास्तव में विकास के क्रम को, ये मेरा कहना है कि जनप्रतिनिधि जो जनता की आवाज़ से जीत के आते हैं, अगर वो अपने क्षेत्रों का विकास नहीं करा पाएंगे, काम नहीं करा पाएंगे, अगली बार वहाँ खड़ा रहना मुश्किल होगा।
हम्म। जी। हम्म। हम्म, हम्म।
तो जनता जनार्दन की कृपा से अगर किसी के शिवराज जी के विकास की नैया में डुबकी लगाने की इच्छा है तो भारतीय जनता पार्टी के नाते स्वीकारता भी रहेगी, कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म।
लेकिन जनता की कृपा हम पे पूर्ण है, पूर्ण बहुमत के साथ हम लोग सरकार चलाएंगे।
जी। जी। आ, बीजेपी की एक चीज के लिए तो तारीफ करनी होगी अरविंद जी कि सब जैसे रॉकेट के अलग-अलग खंड होते हैं कि वो अपना काम पूरा करके अगले खंड को और ताकत प्रदान करते हुए आ, आ, अपनी भूमिका को वहीं विराम दे देते हैं। बीजेपी ने ये पूरी लड़ाई कुछ उसी अंदाज में लड़ी है। अगर मैं जब कांग्रेस की सरकार थी तो उससे भिड़ंत लेने में डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा सबसे आगे थे और ये माना भी गया कि उसकी कीमत भी उन्होंने चुकाई और वो सरकार के बड़े प्रिय पात्र रहे, कांग्रेस सरकार की मैं बात कर रहा हूं। और जब मार्च का घटनाक्रम शुरू होता है तो अरविंद भदौरिया जी अपनी भूमिका संभाल लेते हैं और ऑपरेशन बेंगलुरु में उमाशंकर गुप्ता जी, भूपेंद्र सिंह जी और अरविंद भदौरिया जी, आपकी भूमिका तो बड़ी महत्वपूर्ण रही, सारा सेटलमेंट, तमाम चीज़ें भूपेंद्र सिंह जी के साथ आप करते रहे। और उसके बाद भी एक पूरा बैकअप प्लान लेकर बीजेपी आगे बढ़ी और आप उन लोगों से संपर्क में रहे। तो बीजेपी का ये जो एलिमेंट है सर, ये ये हमने देखा है कि चुनाव की जो चुनाव तो बीजेपी बहुत ताकत से लड़ती है, लेकिन पर्दे के पीछे की राजनीति में भी बीजेपी ने काफी महारत हासिल की। इस पर कोई टिप्पणी करेंगे आप? जी। जी।
आपने बहुत अच्छी बात कही है। एक्चुअली हम लोग संगठन करता लोग हैं, संगठन गढ़े चलो, सुपंथ पर बढ़े चलो, भला हो जिसमें देश का वो काम सब किए चलो।
हम्म।
तो मूल रूप से जो पार्टी हम लोग को आदेश देती है, सिखाती है, उस आदेश को ऐसे सलूट करते हुए हम लोग जहाँ देते हैं वहाँ लग जाते हैं।
हम्म। हम्म।
तो कहते हैं बी एस एफ बॉर्डर, अब जिसको बिस्तर संभालो फोर्स, तो हम लोग बिस्तर संभालो फोर्स के लोग हैं।
जी।
जहाँ पार्टी काम में लगाती है तो वहाँ पे अपना बिस्तर लेके चल देते हैं।
जी।
तो जीवन में पार्टी हमारी जान है, पार्टी हमारी आत्मा है, पार्टी मेरी धड़कन है, विचार ही मेरा स्पंदन है।
जी।
तो उस आधार पे हम लोग लगातार लगे रहते हैं और आप जैसे लोगों से सीखते रहते हैं, उसको हम क्रियान्वित करते रहते हैं।
वाह। जी।
लेकिन डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा जी पर जो अत्याचार अन्याय हुए हम लोगों पे हुए कांग्रेस के सरकार में, वो वास्तव में बहुत आपत्तिजनक थे।
हम्म।
इस प्रकार का व्यवहार करना भी नहीं चाहिए था।
जी।
जनता ने सबको देखा और जनता ने पलट के जवाब भी दे दिया, ऐसा मुझे प्रथम दृष्टया लगता है।
जी। कंक्लूड कर रहा हूं आपसे, आखिरी सवाल कर रहा हूं। जिस रीजन से आप आते हैं, क्या वो रीजन बीजेपी के लिए मुस्कुराने का सबब बनेगा? क्योंकि बिकाऊ टिकाऊ का जो नारा कांग्रेस ने बहुत एग्रेसिवली उछाला, माना यह जा रहा था कि उसका इंपैक्ट उस रीजन में आ सकता है। अभी तक काफी नजदीकी लड़ाई दोनों पॉलिटिकल पार्टी कांग्रेस बीजेपी के बीच में ग्वालियर चंबल में भी दिख रही है, जो कांग्रेस के दावों पर अभी सवाल खड़े कर रही है। क्या आपको लगता है आगे जाकर भी ये एक 50-50 फीसदी की लड़ाई में बदल सकती है कांग्रेस बीजेपी के बीच में? जी।
मुझे लगता है जो कांग्रेस पर कोई मुद्दा नहीं था, मुद्दा भी थी, तो इस प्रकार के झूठे नारे के साथ हो गए।
हम्म।
जनता को अच्छा भी नहीं लगा।
हम्म।
इस प्रकार के नारे को उनको बोलना भी नहीं चाहिए, क्योंकि उनके द्वारा सिलेक्टिव लोग थे, उनके द्वारा जीत के भी आए थे। तो अपने आदमी को आप कैसे बिकाऊ कह रहे हो?
हम्म।
हमारे यहाँ तो विकास के लिए आए थे, विकास के सोपानों के साथ हम खड़े हैं।
हम्म।
मान सम्मान की लड़ाई लड़ते लड़ते हमारे पास आए थे, इनका अपमान हुआ था। मुझे लगता है कि ग्वालियर चंबल संभाग में भी, अभी आपको मैं सुन रहा था, बहुत अच्छी बात बोल रहे थे, 1970 से शुरुआत की आपने बात की, मैं बड़े ध्यान से आपको सुन रहा था।
जी। जी।
तो वास्तव में ग्वालियर चंबल संभाग हमारा जनसंघ का परम पूजनीय राजमाता साहब का क्षेत्र रहा है।
जी।
वो भिंड से भी लोकसभा जीती है। उस समय उन्होंने नारा दिया था, डीपी मारे गौतम मारे नरसिंह तुम्हारी बारी है, अब की बार राजमाता सब पे भारी है।
जी।
तो मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी का ग्वालियर चंबल संभाग में लीडर भी अच्छे हैं और कार्यकर्ता भी अच्छे हैं, उनसे ज़्यादा सीटें जीत के आएगी, ऐसा मुझे प्रथम दृष्टया प्रतीत होता है।
जी। जी। चलिए, बहुत शुभकामनाएं अरविंद जी, और जिस तरह की मेहनत आप करते रहे हैं पार्टी के साथ, एक महत्वपूर्ण रणनीतिकार के तौर पर इस चुनाव में आ, मैं बात करूं अगर जो महत्वपूर्ण चेहरे हैं, मुख्यमंत्री shivrajsinghchouhan, प्रदेश अध्यक्ष वी डी शर्मा, उसके साथ भूपेंद्र सिंह जी, आप डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा, ये चुनाव की एक ऐसी महारत वाली एक टीम बनकर आई है, जिससे बीजेपी भविष्य में भी चुनाव में बहुत उम्मीदें कर सकती है। बहुत शुक्रिया करता हूं बंसल न्यूज़ से बात करने के लिए। तो आइए चल।